हे गाइस व्हाट्सअप, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं आ गया हूं एक बहुत धमाकेदार short tricks लेकर। चैप्टर भी बहुत धमाकेदार है ellipse, जिसकी short tricks आपको इजीली नहीं मिलती हैं। और एक ऐसा क्वेश्चन मैं आपको कराने वाला हूं short tricks के थ्रू जो आपको बहुत फ्रिक्वेंटली ellipse के चैप्टर में देखने को मिलता है। तो क्या है वो क्वेश्चन, क्या है वो short tricks, डिस्कस करते हैं। आप लोगों ने बेटा जब भी अब थोड़ा सा एडवांस लेवल की बात हम ellipse में करते हैं, अच्छे लेवल की बात करते हैं, तो आप लोगों ने इस टाइप की इक्वेशन जरूर देखी हुई है, A x square B y square C x D y plus E. इसमें बहुत बार इसेंट्रिसिटी पूछता है, latus rectum की लेंथ पूछता है, एक्सिस पूछता है, सेंटर पूछता है, डायरेक्ट्रिक्स पूछता है, फोकाई पूछता है, बहुत सारी चीजें पूछता है। तो इसको हम लोग होल स्क्वायर में कन्वर्ट करके सॉल्व करते हैं। बट मैं आपको एक ऐसा यूनिक मेथड बताने जा रहा हूं जिसमें आपको latus rectum निकालने के लिए कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, कोई होल स्क्वायर नहीं करना, कोई कैलकुलेशन नहीं करनी, बस छोटा सा एक फंडा याद रखना है जिसके चलते आपका आंसर एक सेकंड के अंदर अंदर आ जाएगा। क्या है वो समझते हैं। सबसे पहले अगर हमारे पास ए बी से बड़ा है तो length of latus rectum direct आप लोग निकाल सकते हैं इस छोटे से फार्मूले से। Two coefficient of y square, अगर ए बड़ा है, पहले वाला बड़ा है तो कोफिशिएंट ऑफ वाई स्क्वायर लेंगे, उसकी टू से मल्टीप्लाई करेंगे और नीचे कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर के रूट से डिवाइड कर देंगे। बहुत छोटा सा है, बहुत ही छोटा सा, ठीक है। अच्छा, अगर भैया ए छोटा हो जाए तो उल्टा कर देंगे, यानी कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर ले लेंगे और कोफिशिएंट ऑफ वाई स्क्वायर कर देंगे। अगर आप ध्यान से देखो, ए जो था एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट था, तो यानी कि जो बड़े वाला होगा वो नीचे आएगा। देख लो आप, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट था ए, नीचे आया। इसमें बी था, ऑब्वियस है बी बड़ा था तो ये नीचे आया। ये छोटा सा काम है। तो बस अब तो आप चैंपियन हो। तो क्या आंसर आएगा? Latus rectum की लेंथ एल आर से डिनोट करते हैं। फिर देख लो एक बार, two coefficient of x square upon y square, यानी कि टू बड़े वाला पहले, बड़े वाला नीचे सॉरी, तो इसमें वाई बड़ा है ऑब्वियस है, two into four upon root nine, तो यानी कि कितना हो गया eight by three, direct answer आ गया। कुछ नहीं सोचना, कोई हमें कैलकुलेशन नहीं करनी, डायरेक्ट आंसर। इसमें देखते हैं, इसमें ए बड़ा है, सॉरी बी बड़ा है, इसमें भी क्या आंसर आएगा, two into one upon root nine, कितना आंसर आ गया, टू बाई थ्री आ गया। एक और देखते हैं, फिर इसका आंसर आप लोगों को कमेंट में लिखना है। बड़ा छोटा सा प्यारा सा क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन मैंने करा दिए, ए बी सी डी जो आंसर आएगा आप इसको कमेंट में जरूर मेंशन करिएगा। ये video आपको कैसी लगी प्लीज ये भी आपको जरूर बताना है, और अच्छी लगी तो प्लीज यार लाइक और कमेंट रुकनी नहीं चाहिए, और अपने दोस्तों को जरूर शेयर करो जिससे उनको भी इस video का फायदा मिले। और प्लीज कमेंट में ये जरूर बताना कि आप और किस चैप्टर की video मुझसे short tricks की फॉर्म में चाहते हो। Thank you.